सभी दर्शकों का PunjabKesari.com में स्वागत है और मैं हूं आपके साथ खुशबू। आज 20 अगस्त 2024 दिन मंगलवार है। आज के पंचांग के अनुसार आज विक्रम संवत 2081 के भाद्रपद कृष्ण पक्ष की प्रथमा तिथि है। प्रथमा तिथि रात्रि आठ बजकर तीस मिनट तक रहेगी। इसके बाद द्वितीय तिथि का आरंभ होगा। आज मंगलवार है और शतभिषा नक्षत्र है और अतिगंड योग है। साथ ही आज बालव करण है। आज चंद्रमा संपूर्ण दिन और रात्रि kumb राशि में गोचर करेंगे। बिजनेस संबंधी यात्रा की बात करें तो पश्चिम या दक्षिण दिशा की यात्रा आज आपके लिए लाभदायक साबित हो सकती है। पंचांग के बाद अब बात करते हैं आज के वास्तु टिप्स की। हमारे घर का पूजा का स्थान हमारे मन मस्तिष्क पर बहुत ही सकारात्मक प्रभाव डालता है। इसलिए पूजा स्थान को हमेशा उत्तर पूर्व में बनाने के लिए कहा जाता है, क्योंकि उत्तर पूर्व कोण अर्थात ईशान कोण वास्तु पुरुष का सिर होता है। इसीलिए हमेशा ध्यान रखिए कि घर में पूजा का स्थान कभी भी ड्राइंग रूम, रसोई, बेसमेंट या स्टोर आदि में नहीं होना चाहिए। इसके अलावा यह टॉयलेट या मुख्य द्वार के बिल्कुल सट कर भी नहीं होना चाहिए। हॉल में मंदिर बना सकते हैं। आप जो भगवान की मूर्ति या चित्र रखते हैं उसका चेहरा हमेशा उत्तर या पूर्व दिशा में होना चाहिए। अब बात करते हैं आज का राशिफल की। कौन सी राशि के लोगों के लिए आज का दिन शुभ रहेगा और कौन सी राशि वालों को आज विशेष सावधानी रखने की जरूरत है, चलिए इस पर नजर डालते हैं। मेष राशि वाले लोगों के लिए दाम्पत्य जीवन में कुछ कटुता रह सकती है। अपने स्वभाव में मृदुता बनाए रखें तो स्थिति आपके नियंत्रण में रहेगी। लोग स्वतः ही आपकी सहायता के लिए आगे आएंगे। पीछे जो निवेश किए गए हैं उनमें आज कोई नुकसान हो सकता है, इसीलिए बिजनेस में सावधानी रखें। वृषभ राशि वाले लोगों के लिए कोई कार्य अचानक उनके विरोध में हो जाए तो कोई आश्चर्य नहीं करना चाहिए। पारिवारिक तनाव की आशंका रहेगी। कार्य कुशलता में वृद्धि होगी। जीविका कार्य में कई तरह की समस्याएं उत्पन्न होने के बावजूद आगे समय आपके पक्ष का बना रहेगा। मिथुन राशि वाले लोगों के लिए आर्थिक स्थिति में सुधार होने की संभावना बनेगी। हालांकि समस्याएं अनेक है, लेकिन अकस्मात कहीं से धन की आमद होने की संभावना है, इसलिए चिंता ना करें और अपने काम में जुट जाएं। समाधान के रास्ते जरूर निकलेंगे। मनी सर्कुलेशन भी आज अच्छा रहेगा। कर्क राशि वाले लोगों के लिए रुके हुए कार्य के बनने की संभावना बनी रहेगी। परिवार में सुख शांति का वातावरण बनेगा। भाग्य का साथ रहेगा, लेकिन प्रेम प्रसंग में सफलता संदिग्ध है। मित्रों और रिश्तेदारों से सहयोग की अपेक्षा ना रखें। किसी बुरे समाचार की प्राप्ति से मानसिक परेशानी हो सकती है। सिंह राशि वाले लोगों के लिए व्यापार में सफलता का योग है। नौकरी पेशा लोगों के रिपोर्ट कार्ड में सुधार होगा। कार्यकुशलता में वृद्धि होगी। जीविका कार्य में परेशानियों से निजात मिल सकेगा। परिवार में सामंजस्य रखने में परेशानी होगी, जिससे पारिवारिक तनाव की आशंका रहेगी। कन्या राशि वाले लोगों के लिए लंबी यात्राओं को टालना उचित रहेगा, क्योंकि यात्रा में कष्ट और दुर्घटना की आशंका बनी रहेगी। हालांकि व्यापार नौकरी में उन्नति के योग हैं। दाम्पत्य जीवन में मधुरता का संचार होगा। गंभीर तनाव के बाद भी आप स्वयं को प्रभावशाली रख पाने में सफल हो सकेंगे। तुला राशि वाले लोगों के लिए वातावरण दूषित है, लेकिन आप स्वयं को नियंत्रण में लेने की आशा रख सकते हैं। चोट मोच का भय बना रहेगा, इसलिए सावधानी रखी जानी बेहद जरूरी है।
आध्यात्मिक विषयों में कुछ रुचि और उनमें मन रमने से शांति मिलने की संभावना है। पर्यटन की योजना आज आपके लिए बन सकती है। वृश्चिक राशि वाले लोगों के लिए आज अचल संपत्ति की खरीद फरोख्त पर चर्चा हो सकती है। मनोवांछित सफलता का दिन है। कहीं पर्यटन या धार्मिक स्थान पर जाने की योजना भी आज आपके लिए बन सकती है। हालांकि खर्च की अधिकता आपको परेशान कर सकती है। हालांकि आज के तुलना में कल का दिन आपके लिए ज्यादा ठीक रहेगा। धनु राशि वाले लोगों के लिए यात्रा योग है, जिसमें आपको लाभ की स्थिति बन सकेगी। पारिवारिक जीवन में गतिरोध दूर होने से हर्षोल्लास का वातावरण बन सकता है। व्यापार में कुछ सीमा तक सफलता और बाकी लक्ष्य प्राप्ति की कोशिशों के कामयाब होने की संभावना दिखाई देती है। मकर राशि वाले लोगों के लिए कोई कार्य अचानक उनके पक्ष में हो जाए तो कोई आश्चर्य नहीं करना चाहिए, क्योंकि गोचर के ग्रह आपके पक्ष के हैं। घर से निकलते ही कुछ कदम पूर्व दिशा की तरफ चलें। जीविका कार्य या बिजनेस के वातावरण में कुछ सुधार होगा, जिससे मन प्रसन्न रहेगा। kumb राशि वाले लोगों के लिए बाधाओं का समाधान होने की संभावना दिखाई देती है। आर्थिक स्थिति में चमत्कारी सफलता मिल सकती है। कार्यकर्ता महिलाओं को भी लाभ हो सकता है। आत्मविश्वास में बढ़ोतरी से प्रसन्नता होगी। यदि बिजनेस संबंधी यात्रा करते हैं तो उसमें लाभ की संभावनाएं बनती दिखाई देती हैं। मीन राशि वाले लोगों के लिए समस्याएं अनेक हैं, लेकिन उनके समाधान के रास्ते आज नहीं तो कल मिल सकेंगे। मानसिक कलेश रहेगा। मिश्रित फलप्रद दिन है। विचारों में शीघ्र परिवर्तन, लेखन कार्य या सृजनात्मक कृतियों की रचना करने के लिए दिन अच्छा है। बड़ों का आशीर्वाद प्राप्त करें। आज के राशिफल में बस इतना ही। अगर आपके मन में आज के राशिफल से जुड़े कोई भी सवाल जवाब है, कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं और ऐसी ही जानकारी के लिए बने रहें PunjabKesari.com के साथ।